पूरू कांग्रेस की एक दवार नेता मोजूद ने अंतर सिंग दरबार जो अब निर्दली चुनाव लड़ रहे हैं आईए उनसे जानते हैं बात करते हैं क्या ब्लूप्रिंट महू के लिए उन्होंने तैयार किया है किस तरीके से वो निर्वाचित होते हैं तो आगे के महू के विकास में क्या काम करेंगे आपको बहुत बहुत स्वागत है साधना नीज मतरपदेश में कतावार नेता है आप कॉंग्रेस के और अभी निर्दली जुनाव लगने है क्या योजना है लेके किसाज में आपको जुदार करना चाहूंगा निर्दली नहीं ये टिकीट पहली बार महू की जनता का टिकीट है कारकरताओं का टिकीट है जब जनता का टिकीट है तो निर्दली नहीं है जनता ने बहुत जोड दे कर मुझे ये कहा है आदेश दिया है कि आपको चुनाव लगना है महु क्योंकि क्या है बीजेपी अभी लगातार यहां पर सीट पर काभिज रही है बीजेपी का वर्चसु रहा है और यसे में आप एक कदवार नेता है लोगों का इसने आपके साथ है तो अब यह भविश्की क्या ऐसी योजनाय रहेंगी जिनको लेके हम लोगों को आश्व में लगातार दो बार विजेप्राप्त की है फिर दोजाराट में मनिक इलाज जी यहां आए और उनने चुनाव लोड़ा बहुत जबर्जस हमारा दोनों का संगर्स हुआ अखिर बाजी उनके हाथ लगी दोनों बार वो एक अलग चीज थी दियर तुफान की लड़ाई थ जिसे पेरू पेरू और सिकंदर की लड़ाई थी तो हम चुनाव लूज हो गया था मारा मैं उसे लूज नहीं मानता क्योंकि जंता का प्यार बहुत था पर अगर और कोई चीजे उसमें होती है ऐसे सामिल जो चुनाव में नहीं होना चाहिए तो मेरा चुनाव लूज हु केलाज जी ने अपने लड़के को सेप कर लिया तो हमार कारकरता यह समझ बेठे कि हम चुनाव जीत गये तो थोड़ी सी लापरों में चुनाव हार गये थे वह इस वार मेरा बहुत पांस सालों में जबर्जस काम था मेरा पाल्टी के लोगों को यही कहना था कि अगर आप के मांदर्ण में नहीं बेठता हूं यह आपके सर्वे में नहीं है चुनाव हारना मेरा पांस साल पेले की घटना है पर आज अगर आपके सर्वे में नाम आ रहा है और पेले नंबर नाम आ रहा है एक तरप एक पार्टी जो टाप टेन में है सेंटरल मिनिस्ट्री में नरे रही है सांसदों को उतार रही है चुनाव जीतने के लिए एक तरह आप जीती हुई सीठ पर जो है वो किन्तु परंतु कर रहो हो यह कितना दुर्भाग्यों दुर्भावना है जब मुझे यह चीजे थी आपको कि तीन बार ओले को नहीं तो मुझे रहूल गांदी जी की सभ बुला कर क्यों दी मैंने जबर्जस सक्सेस कि उसको सफल बनाया उसको खूब संगर्स करा पांच साल मेरे संगर्स के कारण नहीं माननी सूसरी हमारी जो इधाय कि हो साजी मुझे इसा मानना कि उनने इंदोर तीन और एक में टिकेट मांगी थी पर जब मेरा टिकेट नहीं तो उनने तापट तोर दिल्ली जाकर के टिकेट लाई जब ऐसे केंडिडेट को आप नहीं लडा रहे हो और जो केंडिडेट 2003 में सरकार जाने के दो महीने बाद पार्टी को कारिकरतां को बिलगता छोड़कर अगर चला जाए और जब अभी एक महीना बचा है और ये चु तो बालक पेदा हुआ था आज से 20 साल पहले 18 साल पहले तो आज मद्दाता है वो उनको जानता ही नहीं है जब 20 साल में वापस आये हैं तो ऐसे व्यक्ति को किस मान दंडों में टिकिर दिया बस मेरा इतना सा इसलिए मैं चुनाओं लड़ रहा हूं नहीं तो मैं पार्टी पर जो उनकी समस्या है थी या कोई भी जंजट आया हूँ तो मैंने उनका काम करा है तभी तो आज कर करता हूं कहजूम औरेलिया आप देख रहे हैं मेरे साथ है तो यह चीज़े पार्टी को सोचना चाहिए थी अगर पार्टी का कोई भी जो व्यक्ति टिकिट मांग रहे जो मेरे से दूसरे नंबर पे थे या तीसरे नंबर पे थे उन लोगों को किसी को भी दे दे ते तो मेरी नयतेख जबादा जवाबदारी थी कि मैं उसका काम करूं इस तरह से समय में जब आप पे कम लतास करते आ रहे हैं देखिए दो बार सीट गई है उसके बाद भी बावजुद आपने इतना इसने है लोगों का गमाया मगर इस वक्त बड़ी पार्टी ने आपको टिकेट नहीं दे कर मतलब कुछ गल्ती की अब ये मेरे हिसाब से तो चूक है अब उनके हिसाब से उनने क्या दी है ये मानते हैं आप इस चुनाओं हमारी चूनोती जो है वो अभी फिलाल समने फाउं मरें हैं अब धीरे धीरे प्रचार चलेगा प्रचार करने के बाद आप जैसे लोग जब इसका आकलन करेंगे जो की प्रजातंतर क्या चोथा प्रहरी है तब जाकर कहीं सही चीज सामने आई क्या कि आप सरकार में नहीं थे विजेपे यहां पी सतर महू को बहुत विकास कि अवशक्ता है आप भी देख रहे हैं तो ऐसा मैं दोरहन चाहूंगा अपना सवाल किसा क्या ब्लूप्रिंट आपने तयार किया होगा आप कि जो अगर आप निर्वाचीत होते हैं तो महू क सबसे पहले तो किसान पुत्र हूं किसान की समस्याओं को घ्रमीन चेतर के परीवेस को मेरे से जश्यादा कोई नहीं जानेगा और यहां पर हमारा 80% ग्रमीन चेतर एक 176 गाहों है दो नगर पंचाय थे केंटोमेंण बॉर्ड है केंटोमें बॉर्ड में तु आपने देख अगर मेरा टिकेट काटा है तो तीन बार चार बार वालों को टिकेट दिया है फिर उन लोगों को कैसे दिया नमर एक नमर दो अगर सर्वे मेरा पिले नमर आया है तो फिर आप मेरा टिकेट कार्ट और आप उस व्यक्ति को जो 2003 में सरकार गई थी और कारकरताओं को बिलगता छोड़ करके अभी जब एक महिना बचा था और यह हवाई चल रही थी करनाटा की सरकार की हवा और आप सभी सर्वे की हवा की कांग्रेस की सरकार बन रही है ऐसे में वो पार्टी छोड़ कर आये उस व्यक्ति को आपने टिकेट दिया तो आपने की सधार पर किन मांदलों में टिकेट द पर कुछना है और यह संधिब द porta करता हूं का आपन है पार्टी के दौरा एक तरह आप सरकार वाने जारे हो एक तरफ एक पार्टी के विनेट मंतरी जो माननी नरेच सिंग टुमर टाप टाप टेन में हैं सेंटरल गोर्रमेंट सेंटरल सेक्टेट में सेंटरल मंत्री मंदल में और एक तरफ आप और तीन चार मंत्रियों को दे रहे हैं पहलाद पटेल को टिकेट दे रहे हैं पार्टी के महा मंत्री जो खद्दा और निता है कि लाश वजरगी उनको टिकेट दे रहे हैं एक पार्ड और आप ऐसे लोगों को जीतने के नाम है उनको आप उनके टिकीट काट रहे हैं और ऐसे व्यक्ति को दे रहे हैं कि जिसका कोई जनाधार नहीं है उसको जो बच्चा पीदा हुआ था अथारा साल 20 साल फेले वाज बोटर है वो बच्चा इनको जानता ही ही नहीं है और इन्होंने कार्करताओं को वहां पर उस शेत्र में उन्हें बहुत प्रताडित किया है वो कार्करता पर आज उसके दिल पर क्या गुजरेगी तो यह सब चीजे हैं तो आपका कहना है कि पेराशूट से जो उम्मिद्वार उतारा गया है उसको इस्ताने जो है वो धार्मिक काम अलग किये हैं तो सब तरह के तमाम तरह के भारच जुड़ु यातरा में खुन पसीना एक करा है और जितना काम मदवदेस कांगरेस कमीटी नहीं कर पाई थी भारच जुड़ु यातरा में वो काम मेंने अकेले अपने दम पर अपना पैसा खर्च कर रहा हूं और यहां पर आप देखेंगे जब मैं तीन बार का हरा था तो इर मुझे भुपाल बुला कर मानी राहूल गांदी जी की सभा की जवाबदारी क्यों दिया आपने वो मैंने पूरी उस बात को निभाई और ये पता चला कि बुरानपूर में प्रियंका जी आई और म हमने सबाएं करिया तो ये सब चीजे इतने इग्नोर करना और एक तरफ सरकार बनाने की बात कर रहे हैं तो कहां से सरकार बनेगी बहुत बहुत धन्यवाद आप